नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में हम बात करेंगे कि अगर आप न्यू मॉम बनी हैं, आपके घर में छोटा बेबी है और आप उसे breastfeeding कराती हैं, तो आपको कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल भी नहीं खानी है अगर आपका बच्चा आपकी breastfeeding कर रहा है तो। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, आप अपने बच्चे को breastfeeding करा रही हैं तो सीधी सीधी सी बात है कि आप जो भी कुछ खाएंगी वो आपके बच्चे को लगेगा। तो अगर आप कुछ गलत भी खाती हैं तो उसका असर भी आपके बच्चे पर होगा। तो आपको क्या नहीं खाना है, आपको जो है फर्स्ट नंबर पे आता है बैगन, जिसे हम ब्रिंजल भी कहते हैं, वो आपको नहीं खाना होता है। ये इसकी जो तासीर होती है वो बादीली होती है, जिसको खाने से आपके बच्चे को जो है पेट में दर्द की समस्या, इवन आपको भी पेट दर्द की समस्या या फिर गैस जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। और बैगन खाने से जो आपके बच्चे की नाभि होती है, बेली बटन होता है, उसमें भी उभार आने के जो चांसेस हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं। बच्चे की जो नाभि है वो बाहर निकल आती है, मतलब बाहर की साइड में फूल जाती है। तो इसीलिए अगर आपका बेबी छोटा है और आप उसको breastfeeding कराती हैं तो अभी जो जो बैगन होता है वो आप कम से कम छः महीने तक उसको थोड़ा अवॉइड करें। नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको जो राइस होते हैं, चावल जो होते हैं, वो भी आपको उस रात के टाइम पे या फिर आपका बच्चा छोटा है या फिर अभी सर्दियों का समय चल रहा है तो आप जो है ये जो राइस होते हैं उसको बिल्कुल भी ना खाएं। इससे जो है आपके बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ, कोल्ड के जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि इसकी जो तासीर होती है वो ठंडी होती है। तो अगर आप अपने बेबी को breastfeeding कराती हैं तो आपको जो है चावल को कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए थोड़ा इसको अवॉइड करें, आप बिल्कुल भी इसको ना खाएं। जब आपका बेबी छः महीने का हो जाता है, बाहर की चीज़ों को खाने लगता है, तब आप जो है अपना थोड़ा-थोड़ा जो है इसको स्टार्ट कर सकती हैं। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट आता है कि जो अरबी होती है, जिसे हम घुइयाँ भी कहते हैं, ये जो है आपको नहीं खानी है जब तक आपका बेबी छोटा है, छः महीने से छोटा है, क्योंकि ये भी जो होता है वो बादीला होता है। इसकी वजह से आपके बच्चे के पेट में जो है पेट दर्द की समस्या और आपको भी जो है पेट दर्द की समस्या, गैस की समस्या, ये सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो आपका बच्चा छोटा है तो आप जो है बिल्कुल भी जो अरबी वगैरह है वो ना खाएं। इसी के साथ साथ फोर्थ पॉइंट आता है कि जो ठंडी चीज़ें होती हैं, जैसे कि कोल्ड ड्रिंक है, आपने फ्रिज से निकाल के एकदम पी ली, या आपने फ्रिज का निकला निकाल के एकदम से ठंडा ठंडा एकदम चिल वाटर पी लिया, या आप जो कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं उसमें जो है आपने क्या किया, आइस डाल करके पी लिया। तो ये जो ठंडी चीज़ें हैं, जैसे कि मैंने राइस में ही आपको बताया, जो ठंडी चीज़ें होती हैं वो आपको नुकसान दे सकती हैं। आपको कफ कोल्ड होगा, आपको सर्दी जुकाम होगा, तो आपके बेबी को भी जो है ईजिली जो है सर्दी बैठ सकती है, सर्दी लग सकती है। आपका बेबी छोटा है तो प्लीज़ आप ये जो चीज़ें हैं उसको अवॉइड करें, ये बिल्कुल भी ना खाएँ पिएँ। नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको जो है आपका बेबी छोटा है तो बिल्कुल भी स्मोकिंग है, ड्रिंकिंग है, हार्ड ड्रिंक वगैरह ये बिल्कुल भी नहीं लेनी है। अगर आप लेती हैं या पास्ट में लेती थी या भविष्य में लेने वाली हैं, जो भी है, तो ये चीज़ें हैं बिल्कुल भी आपको नहीं लेनी है जब तक कि आपका बेबी छोटा है। वो पूरी तरीके से आप पे डिपेंडेड है, आपकी breastfeeding करता है। कम से कम छः महीने तक तो आपके ऊपर ही बच्चा डिपेंडेड रहता है, क्योंकि वो आपकी ही breastfeeding करता है। तो आप ज़्यादा दिन अवॉइड नहीं कर सकते, तो कम से कम आपको छः महीने तो इसको अवॉइड करना ही चाहिए। अगर आप इसको अवॉइड कर पा रही हैं तो आप अगर इसको ज़्यादा छः सात आठ महीने तक इसको अवॉइड करती हैं तो ये आपके और आपके बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। हाँ, छः महीने के बाद अगर आप खाना चाहती हैं तो आप थोड़ा-थोड़ा जो है बिल्कुल थोड़ा बहुत खा सकती हैं, जिसके जिसकी वजह से आपको और आपके बच्चे को कोई नुकसान ना हो। तो अगर आप न्यू मॉम हैं तो ये सारी चीज़ें आप बिल्कुल भी ना खाएं। आपके पास अभी छोटा सा बेबी है, उसकी केयर करें, उसके साथ टाइम स्पेंड करें और उसके साथ में बहुत सारा एंजॉय करें। तो उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे दोस्तों कि आपको क्या खाना है और क्या नहीं खाना है। तो अगर ये video useful हो, आपको पसंद आया हो, आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को LIKE करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को SHARE जरूर कीजिएगा सभी पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.